नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र प्रताप सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आपके चैनल MasterKey पे। I hope कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका पहला विजिट है, तो पहले जाके सब्सक्राइब बटन पे हिट करें, साथ में बेल आइकन को भी हिट करना ना भूलें। तो आज के लेक्चर में अपन देखने वाले हैं रूट्स के बारे में। कल अपन ने देखा था उसके बाद से कि ये रूट्स के बारे में देखा था कि रूट अगर किसी इक्वेशन का अगर मैं बोल रहा हूं quadratic equation का कि ये उसका रूट होगा, तो रूट का मतलब क्या होता है, कब ये उसका रूट कहलाएगा कब नहीं कहलाएगा, इसके बारे में कल अपन ने चर्चा किया था। थोड़ी बात बातें और रूट्स के बारे में जानेंगे और फिर देखेंगे कि ये रूट्स निकाले कैसे जाते हैं, कितने मेथड होते हैं quadratic equation में रूट्स को फाइंड करने के लिए, और रूट्स किसकी वैल्यू होती है जो अपन फाइंड करते हैं रूट्स, वो किसकी वैल्यू होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए रूट्स ऑफ इक्वेशन, कल इसके बारे में अपन ने पढ़ा था कि रूट्स होता क्या है, और आप अपन ने देखा था कि अगर आपको एक quadratic equation a x square plus b x plus c is equal to zero अगर गिवन है, और मैं अगर बोल रहा हूं कि अल्फा एंड बीटा, ध्यान से सुनिएगा, अल्फा एंड बीटा ये इसका रूट होगा इस इक्वेशन इसका, तो क्या होना चाहिए, जब मैं इस इक्वेशन में x की जगह अल्फा पुट करूं और एक बार और x की जगह अगर बीटा पुट करूं, तो दोनों वैल्यू जब पुट करने पे उस इक्वेशन की वैल्यू कितनी हो जानी चाहिए भैया, जीरो के बराबर। तब क्या कहेंगे कि alpha and beta are the roots of this equation. अगर इक्वल टू जीरो नहीं हुआ तो क्या बोलेंगे सर, वो उस वो इस इक्वेशन का रूट अल्फा और बीटा नहीं है। ठीक है, उसके लिए मैंने एक एग्जांपल भी लाया था आपके सामने, तो आइए एग्जांपल में पुट करके देखते हैं कैसे देखेंगे। तो आपको इक्वेशन गिवन था, वहां गिवन है ये x square plus seven x plus twelve, और मैं क्या बोल रहा हूं कि माइनस फोर एंड मान लीजिए पी एक्स आपको गिवन है, ठीक है, और मैं बोल रहा हूं कि minus four and minus three is a root of this equation. तो आप क्या करोगे, एक्स की जगह क्या करोगे, माइनस फोर पहले पुट कीजिए, तो माइनस का फोर का square plus seven into minus four plus twelve, तो यहाँ क्या आ जाएगा, p of minus four is equal to what, सोलह प्लस सोलह माइनस का यहाँ अट्ठाईस, ठीक है जी, और प्लस बारह, तो सोलह प्लस बारह कितना हो जाएगा अट्ठाईस, और एक पहले से माइनस का ट्वेंटी एट गिवन है आपको, तो प्लस का ट्वेंटी है माइनस का ट्वेंटी एट कट का कितना आ गया, पी ऑफ माइनस फोर कितना आ गया बेटा, जीरो। तो p of minus four zero आ गया, तो क्या बोलेंगे कि minus four is a root of this equation. वैसे ही थ्री के लिए भी आप निकालिएगा, देख लीजिएगा निकाल के, उससे भी पी ऑफ थ्री भी आपका जीरो आएगा, तो वह क्या बोला जाएगा, minus three is a root of this equation. अगर मैं यहाँ पे x की जगह फोर पुट करता और x की जगह थ्री भी माइनस थ्री भी पुट करता और माइनस फोर भी पुट करता, तो अगर ये ये इक्वेशन पूरा, ये जो इक्वेशन आपको गिवन है ये इक्वल टू अगर जीरो नहीं होता तो क्या ये minus four and minus three is root of this equation? No sir, वो तब इसका रूट इक्वेशन का इस इक्वेशन का ये रूट नहीं होता। ठीक है सर।
अब जरा आइए दो तीन बातें मैं आपको बताता हूं जो कि आपके बुक्स में नहीं गिवन है, लेकिन आपको जानना बहुत जरूरी है। देखिए जरा यहाँ पे मैं बोल रहा हूं अल्फा एंड बीटा, सर दो टर्म लेने की क्या जरूरत है, जरा ये बताइए। क्या ये आ, मतलब दो इसके रूट होंगे, क्या दो होंगे रूट सर, तीन होंगे रूट या फोर होंगे रूट सर, या फिर एक ही होगा रूट सर? बताइए कितने नंबर्स ऑफ रूट होंगे quadratic equation का। बेटा एक बात आप ध्यान सुन, ध्यान से सुनिए जरा, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि जितने किसी भी इक्वेशन का रूट जो है उसके हाईएस्ट डिग्री पर डिपेंड करता है हमेशा। जिस इक्वेशन का जितना हाईएस्ट डिग्री होगा, जिस इक्वेशन का जितना हाईएस्ट डिग्री होगा उसके उतने ही रूट होंगे। तो quadratic equation का हाईएस्ट डिग्री बेटा क्या होता है, दो, तो इसके रूट कितना होंगे, दो। इसलिए मैंने अल्फा और एक मान लिया है बीटा, क्योंकि जो आपको इक्वेशन गिवन था a x square plus b x plus c is equal to zero, उसका आपको रूट आप नहीं निकाल सकते, वो जनरल फॉर्म है। तो मैंने लेट कर लिया, जैसे कि आपने इक्वेशन लेट किया है वैसे ही मैंने रूट भी लेट कर लिया। और इस इक्वेशन में देखिए यहाँ minus three and minus four आपको रूट गिवन था, तो मैंने पुट करके देख लिया। तो रूट जो होता है वो किस पे डिपेंड करता है सर, हाईएस्ट डिग्री पे। तो जितने नंबर्स ऑफ हाईएस्ट, जितना जिस इक्वेशन का जितना हाईएस्ट डिग्री उसके उतने ही रूट। तो सर क्या क्यूबिक के हाईएस्ट डिग्री तीन होता है तो उसके तीन रूट होंगे? बिल्कुल। अगर बाई क्वाड्रेटिक के सर चार होते हैं हाईएस्ट डिग्री तो क्या उसके चार रूट होंगे? बिल्कुल। हाँ सर लीनियर के एक ही एचडी होता है तो क्या उसके एक ही रूट होगा? बिल्कुल। और और क्वाड्रेटिक का सर हाईएस्ट डिग्री दो होता है तो उसका कितने रूट्स होंगे सर? हमेशा दो, ठीक है। इसलिए मैंने लेट कर लिया था अल्फा एंड बीटा। अब सर एक और बात बताइए, जो अल्फा और बीटा सर आप निकालते हो वो किसकी वैल्यू निकालते हो सर, किसकी वैल्यू निकालते हो? अरे सर जो अल्फा और बीटा हम निकालते हैं ना, वो निकालते हैं हम सर जो वेरिएबल चल रहा होता है इक्वेशन में उसी की वैल्यू। अल्फा और बीटा किसकी वैल्यू होती है? जो वेरिएबल चल रहा होता है ना इक्वेशन में उसी की वैल्यू होती है अल्फा एंड बीटा। आप समझे, यानी रूट किसकी वैल्यू होती है, रूट किसकी वैल्यू होती है बेटा, जो वेरिएबल चल रहा होता है जिस इक्वेशन में। अब जरूरी नहीं है कि हर जगह एक्स ही वेरिएबल आपको दिखे, कहीं वाई दिखता है, कहीं कहीं जेड दिखता है, कहीं पी दिखेगा, कहीं बी दिखेगा। तो वेरिएबल तो वेरी होते रहते हैं। अब यहाँ एक्स को लेकर चला है, और जनरली आप इंडियन बुक्स अब पढ़ते हैं तो इंडियन बुक्स में हमेशा एक्स एंड वाई को वेरिएबल का प्रेफरेंस दिया गया है, हर बुक में एक्स एंड वाई को ही वेरिएबल माना गया है। इसलिए आपको आ, कुछ बच्चों को यह भी बाई हर्ट हो जाता है कि एक्स एंड वाई ही केवल वेरिएबल होता है, ऐसे जरूरी नहीं है। जो आपको मानना है वो वेरिएबल मान लो, वेरिएबल से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो रूट्स जो रूट जो होता है, जो रूट एक कांस्टेंट नंबर एक वैल्यू आती है किसी भी इक्वेशन की, वो किसकी वैल्यू होती है सर? जो आप वेरिएबल रखते हो, जो वेरिएबल चल रहा होता है आपके इक्वेशन में, उसी की वैल्यू होती है। अच्छा सर ये समझ में आया।
सर उस दिन आपने बताया था कि रूट्स निकालते कैसे हैं, इसकी भी चर्चा करेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में। तो आइए देखते हैं। और रूट्स होता क्या है? रूट्स एक ऐसी वैल्यू होती है किसी भी इक्वेशन की, जब मैं उस वेरिएबल की जगह उस वैल्यू को पुट करूं तो वो इक्वेशन किसके इक्वल हो जाए बेटा? जीरो के इक्वल हो जाए। समझे कि नहीं समझे? अरे चब बुझा कि नहीं बुझे आप? समझे में आया, चमका ना? अब आइए जरा देखिए, अब ये रूट्स निकालते कैसे हैं। तो आपके quadratic equation में, आपके quadratic equation में तीन मेथड हैं आपके रूट्स निकालने के। पहला मेथड है solving the quadratic equation by factorization. पहला मेथड कौन सा है भैया? Factorization method. दूसरा मेथड है sir quadratic, solving a quadratic equation by complete square, completing, completing the square, यानी कंप्लीट स्क्वायर मेथड से। और तीसरा मेथड है जिसके लिए आप पढ़ रहे हो, कौन सा वाला भैया? श्रीधराचार्य रूल। श्रीधराचार्य जी जो फॉर्मूला देके गए हैं उसके बारे में डिस्कस करने के लिए। Factorization और कंप्लीट स्क्वायर तो शायद आपने नाइन्थ में भी देखा होगा, लेकिन आपके लिए नया कौन सा है? श्रीधराचार्य जी। तो आइए एक बार और फिर से, मैंने पॉलिनोमियल में भी डिस्कस किया था कि Factorization किसी भी इक्वेशन का Factorization कैसे करते हैं, एक बार और चर्चा करेंगे Factorization मेथड से रूट्स कैसे निकालते हैं। तो पहला मेथड जो आपको पढ़ना है Factorization मेथड। तो Factorization मेथड से आप x का जो वेरिएबल आपका चल रहा है उसकी वैल्यू आप कैसे निकालेंगे, आइए जरा देखिए, स्टेप वाइज स्टेप आपको बता देते हैं जी। तो पहले तो Factorization का मतलब समझिए, what is factorization. Factorization मतलब फैक्टर करना, मतलब तोड़ना, ब्रेकअप करना, ब्रेकअप कर लिया है ना, तो जी फैक्टर कर देना, उसको तोड़ देना। अब सर किसको तोड़ना है, किसको तोड़ रहे हो? अब आइए जरा देखिए किसको तोड़ना है और कैसे तोड़ना है। आइए नेक्स्ट पेज, आपका पहला इक्वेशन है वही px आपको ले लेते हैं, px आपको गिवन है x square plus seven x plus twelve. अब सर इसका फैक्टर कैसे होगा, इसको फैक्टर सर इसको तोड़ेंगे कैसे, तो आइए जरा समझिए। वैसे तो पॉलिनोमियल में मैंने आपको बताया था, लेकिन जिन बच्चों ने अभी तक पॉलिनोमियल का लेक्चर अटेंड नहीं किया है तो प्लीज मैं उनसे बोलूंगा कि आप पॉलिनोमियल पहले पढ़ लीजिए। अभी आप अगर पॉलिनोमियल नहीं पढ़ के आप अगर आप सीधे क्वाड्रेटिक देख रहे हो ना, तो मैं यही बोल सकता हूं कि आपको 70 टू 80% ही समझ में आएगा। लेकिन अगर आप पॉलिनोमियल देख लिए हो फिर इस लेक्चर को फॉलो कर रहे हो, तो मैं आपको दावा के साथ बोल सकता हूं कि 90 टू 95% आपके माइंड में से कहीं नहीं जाने वाला। और एक बार अगर पॉलिनोमियल को रीड करके फिर इसको रीड करोगे ना, फिर आपको मजा आएगा कि क्या रुद्र सर ने क्या mathematics पढ़ाया है, पॉलिनोमियल्स एंड ये, क्योंकि ये दोनों चैप्टर आपस में मिलता जुलता है। इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, बोल रहा हूं कि पहले पॉलिनोमियल का लेक्चर फॉलो कर लेना, ठीक है। तो आइए देखिए Factorization कैसे करते हैं, फैक्टर किसी टर्म का कैसे करेंगे। पहला स्टेप क्या होता है जरा समझिए फैक्टर करने का।
तोड़ने का। तोड़ना किसको है जरा देखिए। पहला स्टेप होता है सर फर्स्ट टर्म को, जिसके पास हाईएस्ट पावर है उस टर्म को कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई करना। quadratic equation पढ़ रहे हो तो हाईएस्ट हाईएस्ट पावर एचडी किसके पास होगा, एक्स स्क्वायर के पास, जिसके पास टू हो, ठीक है। तो उस टर्म को, फर्स्ट टर्म को सबसे लास्ट वाले टर्म से मल्टीप्लाई करना, या फिर ज्यादा सही रहेगा कहना कि आपका हाईएस्ट पावर वाले टर्म को कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई कर देना। तो पहला स्टेप लिख लीजिए x square plus seven x plus twelve, और साइड में आपको लिख लेना है कि x square into twelve is what, plus का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। और ये साइन भी इंडिकेट करते हुए चलना है, प्लस माइनस माइनस आ रहा है, प्लस आ रहा है, प्लस आ रहा है, माइनस आ रहा है मल्टीप्लाई के बाद। तो एक्स स्क्वायर इंटू ट्वेल्व कितना आ गया, प्लस का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ठीक है सर। अब जरा समझिए, इस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को ऐसे दो टर्म में तोड़ना है, इस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को ऐसे दो टर्म में तोड़ना है जिसका सब्ट्रैक्शन या फिर एडिशन, जिसका सब्ट्रैक्शन या फिर एडिशन इस आपके बीच वाले टर्म के बीच वाले टर्म के बराबर हो जाए विथ साइन, विथ साइन। जरा इस बात पे भी गौर कीजिएगा कि विथ साइन बनाना है आपको। ये जो मल्टीप्लाई करके जो आपको टर्म आया है इसको ऐसे दो टर्म में तोड़ना है, बार बार बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा कि इसको ऐसे दो टर्म में तोड़ना है आपको जिसका एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन, जिसका एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन बीच वाले टर्म के, यानी x वाले, x वाले जिसके पास x के पास जिसके पास वन है पावर, उस वाले टर्म के इक्वल हो जाए विथ साइन, ठीक है जी। तो 12x square को ऐसे दो टर्म में मैं कौन कौन से में तोड़ूं, तो एक सर 4x ले लीजिए और एक सर 3x ले लीजिए। तो 4x plus three x is equal to seven x and four x into three x is equal to plus का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। पहला स्टेप था कि तोड़ के सर इस, इसका एडिशन या सब्ट्रैक्शन बीच वाले टर्म के बराबर होना चाहिए विथ साइन। और दूसरा कंडीशन है आपका कि अगर आप उस दो टर्म में तोड़ रहे हो तो उन दो टर्मों का मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन फिर से उसी टर्म के बराबर होना चाहिए जो आपने हाईएस्ट पावर वाले टर्म, वेरिएबल वाले टर्म, हाईएस्ट पावर वाले टर्म को और कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लिकेशन लिखा है उसी टर्म के बराबर फिर से हो जाना चाहिए। किसका, जिस टर्म में आपने दोनों का तोड़ा है। तो देखिए four x plus three x seven x plus का सेवन एक्स प्लस का सेवन एक्स था वहां पे, और four x into three x, ये four x into three x is plus का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। तो सर बिल्कुल सही तोड़ा है आपने। तो x square plus four x plus three x plus twelve तो यहां से क्या आ गया, x कॉमन ले लीजिए, तो इसके पास दो x है, इसके पास एक x है, तो एक x इसके पास बचेगा तो x प्लस फोर, और यहां से प्लस का थ्री कॉमन लेंगे तो x प्लस फोर। अब सही होने का तरीका क्या है, इसका पता चलेगा आपको सही है ये वाला टर्म और कॉमन लेने के बाद ये वाला टर्म, दोनों क्या होना चाहिए आपस में सेम, तो यानी आपने सही किया है, अदरवाइज आपने गलत किया है कुछ। तो देखिए क्या क्या बन गया, x प्लस थ्री एक ये वो टर्म बन रहा है और एक x प्लस फोर। अब आपको क्या करना है, इक्वेट कर देना है जीरो के, तो कर दीजिए इन दोनों टर्म को इक्वेट कीजिएगा जीरो के, तो x plus three is equal to zero comma x plus four is equal to zero. तो यहाँ से x की दो वैल्यू आई, एक आई माइनस थ्री एंड x एक और आई माइनस का फोर, ठीक है। तो एक तो मैंने बताया यहां से चेक करने का, दूसरा कि जब आपने x की वैल्यू निकाल ली, यानी आपने क्या निकाल ली, रूट निकाल ली इन इक्वेशन का, तो अगर आप रूट की पता है कि अगर रूट आपको ये ये दोनों इस इक्वेशन का रूट होगा तो इनकी वैल्यू उसमें पुट करने पे ये किसके इक्वल हो जाना चाहिए भैया, जीरो के इक्वल हो जाना चाहिए। इन दोनों वैल्यू पे ये इक्वेशन किसके इक्वल हो जाना चाहिए, जीरो के। अगर जीरो के इक्वल नहीं होता है यानी आपने फैक्टराइजेशन गलत किया है। तो आई होप कि आपको ये फैक्टराइजेशन समझ में आए। एक बार और रिपीट कर देता हूं मैं कि फैक्टराइजेशन कैसे होगा, जरा समझिए। पहले टर्म को जो हाईएस्ट पावर वाला टर्म है उसको कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लीकेशन, उसका मल्टीप्लीकेशन आपको करके विथ साइन लिख लेना है। अब जो मल्टीप्लीकेशन उसका आया है उसको ऐसे दो टर्म में फैक्टर करना है, ऐसे दो टर्म में आप उसको तोड़ना है जिसका एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन, जिसका एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन उसके बीच वाले टर्म की यानी एक्स वाले टर्म के बराबर हो जाए विथ साइन, विथ साइन, बार बार बोल रहा हूं मैं, विथ साइन, ठीक है। और उन्हीं दो टर्मों का मल्टीप्लिकेशन, उन्हीं दो टर्मों का मल्टीप्लिकेशन फिर से वो 12x स्क्वायर के बराबर हो जाए, यानी हाईएस्ट टर्म वाले, हाईएस्ट टर्म वाले, टर्म वाले और जो आपने कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लिकेशन किया है जितना आया है उसके बराबर हो जाए विथ साइन, ठीक है जी। तो आई होप कि आपको ये फैक्टर करना समझ में आया, फैक्टर कैसे करेंगे किसी भी टर्म का। आगे आ, भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं फैक्टराइजेशन में, बहुत वेरी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है, तो उन टाइप के क्वेश्चन को लेके आऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में मैं कि उनका फैक्टर कैसे करेंगे। तो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आएगा, आपको काफी अच्छे से पसंद आ रहा है मेरा पॉलिनोमियल्स का लेक्चर। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं बहुत जल्द अगले लेक्चर में। अभी के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।